बरसात का मौसम आते ही मार्केट में कॉर्न आने स्टार्ट हो जाते हैं और कॉर्न खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। घर में मोस्टली हर किसी को कॉर्न पसंद होता है। अगर आप भून के कॉर्न में ढेर सारा नमक और नींबू लगाकर उसे खाएँगे तो भी वो बहुत टेस्टी लगता है या फिर कॉर्न के ढेर सारी रेसिपीज़ आप बना सकते हैं। तो मैं इसी तरह से आपके लिए लेकर आई हूँ कॉर्न से बनी हुई दो एकदम यूनिक और टेस्टी रेसिपी जो आपके घर में बच्चे, बूढ़े, फैमिली के हर किसी को बेहद पसंद आने वाली है। फ्रेंड, मैं अनामिका आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल कुकिंग विद कॉन्फिडेंस में। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बरसात के मौसम में सबसे ज़्यादा खाने वाली भुट्टे की रेसिपी और ये खाने में बहुत टेस्टी होती है। साथ ही साथ इसे बनाना भी बहुत आसान है और मोस्टली हर किसी को ये बेहद पसंद आता है। तो फ्रेंड, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी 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 से जाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए और सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को शेयर कीजिए जिससे मेरे आने वाली सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो उसके लिए आपको बेल आइकन को प्रेस करना पड़ेगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बनाने वाली हूँ कॉर्न टिक्की। उसके लिए हमें कॉर्न चाहिए होगा। तो मार्केट में इजीली अवेलेबल है कॉर्न, इस टाइम आप मार्केट में मिलने लग जाते हैं। तो मैं फ्रेश कॉर्न का यूज़ कर रही हूँ। तो ये देखिए, मैं दो कॉर्न लाई हूँ और इनके जो ऊपर की स्किन है मैंने उन्हें हटा दिया है और इसकी जो रेसे हैं इन्हें भी मैंने साइड में कर दिया है। और ये देखिए, हमारा फ्रेश ताज़ा कॉर्न रेडी हो चुका है और इसे मैं कट कर लेती हूँ। ये देखिए, अगर आपके पास इस तरह का कॉर्न नहीं है, मार्केट से आपने नहीं लिया है, तो आप जो फ्रोज़न वाले कॉर्न होते हैं आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। मार्केट में ये आने लगे हैं तो फ्रेश कॉर्न की तो बात ही अलग होती है, इसलिए मैं इसे लेकर आई हूँ। और चलिए इसे निकाल लेते हैं सारे बीज को। तो ये देखिए, सारी सीड्स को मैं इस तरह से चाकू की हेल्प से कट कर लेती हूँ और ये बहुत ही आसानी से कट हो जाते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फ्रेश होता है और एकदम सॉफ्ट होता है। तो ये देखिए, सारे जो कॉर्न हैं मैंने इसके निकाल लिए हैं और इसे हम साइड में रख देंगे। ये देखिए, और इसके जो भी जो चिपके हुए एक साथ जुड़े हुए हैं इनको सबको मैं इस तरह से निकाल लेती हूँ। ये देखिए ऐसे, अगर आप चाहें तो इसे बॉईल भी कर सकते हैं। वैसे मैं सजेस्ट करूंगी कि इन्हें आप बॉईल बिल्कुल भी ना करें क्योंकि ये जो हैं ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं और इन्हें बॉईल करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो मैंने क्या किया है, एक बोल ले लिया है और सारे जो हमने कॉर्न को निकाल के रखा हुआ था वो सारे कॉर्न हमने एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिए हैं। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ प्याज। तो मैंने ढेर सारा प्याज लिया है, ये लगभग एक बड़े साइज़ का प्याज है जिसे मैंने एकदम बारीक चॉप कर लिया है। और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया, ढेर सारा बारीक कटा हुआ। और इसके बाद मैंने लिए हैं आलू, तो लगभग दो से तीन बॉयल आलू लिए हैं मैंने और इन्हें हाथों से अच्छे से मैश करके मैं इसमें डाल दूंगी। आप चाहे तो आलू को पहले ही किसी बोल में या प्लेट में मैसर की हेल्प से अच्छी तरह से इसे मैश कर सकते हैं।
तो ये देखिए, हाथों से तोड़ के मैंने दो से तीन आलू डाल दिए हैं। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कॉर्नफ्लोर। तो कॉर्नफ्लोर इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप इसमें बेसन का यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने दो बड़े चम्मच लगभग कॉर्नफ्लोर डाला है, नमक डाल दिया है आधा छोटा चम्मच से भी कम, हल्दी पाउडर आधा छोटा चम्मच से भी कम, लाल मिर्च आधा छोटा चम्मच से भी कम और गरम मसाला डाल दिया है आधा चम्मच। इसके बाद मैंने एक चम्मच अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाला है। इसे मोटा दरदरा कूट के आप चाहे तो मिक्सिंग जार में भी इसे पीस सकते हैं। और इसे मैं हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। मोस्टली जैसे हम डो बनाते हैं ना, सॉफ्ट डो, पूड़ी पराठा या फिर टिक्की का, आलू का जो भी डो बनाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से हमें डो बनाकर रेडी करना है। ये देखिए, तो हमारा जो डो है वो रेडी हो गया है। आप इसमें वेजिटेबल्स जो भी ऐड करना चाहते हैं आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर सकते हैं। वैसे मैं कॉर्न टिक्की बना रही हूँ तो मैं किसी भी और जो सब्जी है उसका फ्लेवर इसमें नहीं डालना चाहती थी, तो मैंने सिर्फ कॉर्न और प्याज का ही यूज़ किया है। और ये देखिए, मैंने इसे छोटा सा पोर्शन ले लिया है और ये कितनी आसानी से बढ़िया से गोल हो गया है बॉल जैसे सेप में। तो मैं इसे टिक्की बनाने वाली हूँ, तो एक बॉल मैंने ले लिया है, एक छोटा सा पीस, और इस तरह से मैंने इसे टिक्की का शेप दे दिया है। ये देखिए कितना इजीली ये बनकर रेडी ही हो गया है। और आप देखिए इसे बनाने में बिल्कुल भी हमें टाइम नहीं लगा है, बहुत ही झटपट से ये रेडी हो गया है। आप इसे मॉर्निंग में बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं। आप जो स्टफिंग है इसे आप नाइट में बनाकर रख सकते हैं और मॉर्निंग में बच्चों को आराम से इसे सेक कर दे सकते हैं। बहुत ही झटपट से ये रेडी भी हो जाता है और I am sure ये बच्चों को इतना इतना ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि ये मेरी बेटी को बहुत पसंद आता है और जब भी कॉर्न का सीज़न होता है मैं उसे ये बनाकर ज़रूर खिलाती हूँ। तो मैंने क्या किया है, सारे हमारे कॉर्न टिक्की बनाकर रेडी कर लिए हैं। एक पैन गर्म कर लिया है जिसमें मैंने दो छोटे चम्मच ऑयल डाला है, क्योंकि मैंने सेलो फ्राई करने वाली हूँ। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, ये इजीली डीप फ्राई हो जाते हैं। और इसके बाद मैंने लीड लगा दी है लगभग दो से तीन मिनट के लिए। तो ये देखिए दो तीन मिनट के बाद हमने जो ढक्कन है उसे हटा दिया है और एक साइड से ये बढ़िया से फ्राई हो गए हैं। ये देखिए, और इन्हें मैं आसानी से इस तरह से पलट दूँगी। तो सॉफ्ट हैंड से आप इन्हें पलटे, क्योंकि ये अभी थोड़े से कच्चे हैं तो ये टूट भी सकते हैं। तो ये देखिए सारी हमारी कॉर्न टिक्की को मैंने पलट दिया है और एक साइड से ये अच्छे से सिक गए हैं। मैं लगभग दो मिनट के लिए और ढक्कन को लगा दूँगी और दो मिनट के बाद हमारे जो कॉर्न टिक्की हैं वो एक दूसरे साइड से भी बढ़िया से सिक गए हैं। ये देखिए, तो अलट पलट करके मैंने हमारी सारे कॉर्न टिक्की को अच्छे से फ्राई कर लिया है, सेक लिया है और ये बहुत ही टेस्टी और टेम्पटिंग हमारी जो कॉर्न टिक्की है बनकर रेडी हो गई है। ये देखिए, लग रही है ना टेस्टी, मुंह में पानी ही आ गया होगा। तो मैं कर लेती हूँ उसकी बढ़िया सी प्लेटिंग। जब तक आप जल्दी जल्दी से जाइए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। फ्रेंड, मैं आपके लिए इतनी मेहनत करती हूँ, इतनी मेहनत के लिए आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो बनता ही है।
तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को शेयर कीजिए। तो मैंने बढ़िया से इसकी प्लेटिंग कर ली है। ये देखिए हरी चटनी के साथ थोड़ा सा एकदम अलग लुक में मैंने इसकी प्लेटिंग की है। तो आपको ये प्लेटिंग कैसी लगी मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और ये देखिए गरम है बहुत ज़्यादा तो मैं इसे तोड़ नहीं पा रही थी। फ्रेंड, ये आइडिया आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अब हम बनाने वाले हैं हमारी सेकंड रेसिपी। तो मैं बनाने वाली हूँ कॉर्न करी। तो इसे बनाना बहुत आसान है। सबसे पहले मैंने एक पैन लिया है और उसमें मैंने डाले हैं लगभग एक घंटे पहले आठ से दस काजू और आठ से दस मगज के बीज, जिसे मैंने पानी में भिगो कर रख दिया था। ये थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं और अब मैंने अच्छी तरह से बॉईल कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने सारे कॉर्न जो उसका पानी था एक्स्ट्रा वो निकाल दिया है, यानी कि इसे धुल लिया है और इसके बाद बॉईल किए हुए पानी में मैंने इन्हें डाल दिया है। ये देखिए लगभग दो से तीन मिनट तक हमें इन्हें बॉईल करना है, बस ये सॉफ्ट हो जाए, बस इतने ही। ये देखिए बढ़िया से ये सॉफ्ट हो गए हैं और इन्हें मैं निकाल के एकदम स्मूथ इनका पेस्ट बना लूँगी ठंडा करने के बाद। इसके बाद मैंने सेम पैन लिया है जिसमें मैंने दो छोटे चम्मच ऑयल डाला है और इसके बाद मैं उसमें कुछ खड़े गरम मसाले डाल रही हूँ। तो तेज पत्ता, दो लौंग, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, चार से पाँच मैंने इसमें काली मिर्च डाली है और इसमें जावित्री डाली है एक छोटा सा टुकड़ा और इसके बाद मैंने इसमें बटर डाल दिया है एक क्यूब और बटर हमारा मेल्ट होगा तो ये जलने लग जाएगा। तो ऐसे ही मैंने इसमें जीरा डाल दिया है आधा छोटा चम्मच से भी कम। और ये देखिए जीरा हमारा बढ़िया से गोल्डन ब्राउन हो गया है। मैं इसमें लहसुन डाल देती हूँ बारीक कटा हुआ। आप चाहे तो लहसुन को दरदरा सा पेस्ट भी बना सकते हैं। ये देखिए और अच्छी तरह से हमारा जो लहसुन है गोल्डन ब्राउन हो गया है। मैं इसमें हरी मिर्च डाल देती हूँ। तो दो हरी मिर्च ली थी मैंने, जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। ये देखिए और अब मैं इसमें प्याज डाल देती हूँ। तो मैंने प्याज एक बड़े साइज़ का लिया था जिसे मैंने एकदम बारीक चॉप कर लिया है। और अच्छी तरह से प्याज को हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे कुक कर लेंगे। ये देखिए, आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा नमक डाल सकते हैं, जिससे कि जो प्याज का मॉइस्चर है ना, वो जल्दी से रिलीज़ होगा और ये प्याज हमारी जल्दी से गोल्डन ब्राउन हो जाएगी। और प्याज हमारी गोल्डन ब्राउन हो गई है, मैं इसमें कुछ सूखे मसाले डाल देती हूँ, वही बेसिक। तो मैंने आधा छोटा चम्मच देगी लाल मिर्च डाली है, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाला है, एक चम्मच धनिया पाउडर डाला है और आधा छोटा चम्मच से भी कम मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है और अब हम मसाले को अच्छी तरह से भून लेंगे। तो ये देखिए हमारा जो मसाला है बढ़िया से भून गया है, अच्छी तरह से मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है और अब मैं इसमें डाल देती हूँ टमाटर। तो दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे जिसे मैंने एकदम बारीक चॉप कर लिया है और टमाटर गए हैं तो नमक तो जाएगा ही। तो आधा छोटा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैं इसमें नमक डाल रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। नमक आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा, तो जितनी सब्ज़ी होगी हमें नमक इसमें उसके टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना पड़ेगा।
और मैंने लीड लगा दी है लगभग तीन से चार मिनट के लिए और तीन से चार मिनट के बाद हमारे जो टमाटर हैं बढ़िया से सॉफ्ट हो गए हैं। ये देखिए हमारी जो ग्रेवी की जो प्रोसेसिंग है वो बढ़िया से हो गई है। और इसके बाद हमने जो काजू और मगज के बीज को पीस कर रखा हुआ था ना एकदम स्मूथ पेस्ट, वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। और अब हमें इसे अच्छी से भुनाई करनी है क्योंकि काजू कच्चे हैं तो इसकी जब तक अच्छे से भुनाई नहीं होगी तो ये कच्चा कच्चा सा टेस्ट आएगा इसका। तो ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है। मुझे इसे भूनने में लगभग चार से पाँच मिनट का टाइम लगा होगा या छः मिनट का भी टाइम आप बोल सकते हैं। और इसके बाद हमने जो मिक्सिंग जार में पीसा हुआ था उसमें थोड़ा बहुत मसाला रह जाता है तो मैंने उसमें पानी को अच्छे से मिक्स करके और हमने ग्रेवी में डाल दिया है। तो आप देख सकते हैं हमारी जो ग्रेवी है कॉर्न की वो रेडी हो चुकी है। तो हमारी मसाला कॉर्न करी की जो ग्रेवी है वो रेडी हो गई है और मैंने इसमें डाल दिया है आ, कसूरी मेथी रोस्टेड करके डाली है मैंने। तो रोस्ट मैं आपको कितने बार बता चुकी हूँ। सिंपली हमें तवे पर बस एक मिनट के लिए इसे फैलाना है तो ये बस रोस्ट हो जाती है, नहीं तो अगर ज़्यादा देर फैलाएँगे आप तो वो जलने लग जाएगी। और अब मैं इसमें डाल देती हूँ कॉर्न। तो कॉर्न को मैंने 15 से 20 मिनट के लिए पानी में भिगो दिया था और इसके बाद मैंने इसे दो मिनट के लिए बॉईल कर लिया। और ये देखिए कितने बढ़िया से ये सॉफ्ट हो गए हैं। तो ये फ्रेश वाले कॉर्न है, क्योंकि हम सब्ज़ी बना रहे हैं तो उसके लिए हमने कॉर्न को हल्का सा बॉईल कर लिया था। और ये देखिए अच्छी तरह से मैं इसे मसाले में भून लूँगी, इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो इसकी थोड़ी सी भुनाई होगी, यानी कि चार से पाँच मिनट के लिए, तब तक हमारी ये जो सब्ज़ी है एकदम बढ़िया से टेस्टी बनकर रेडी होगी। तो मसाला हमारा भुन गया है और मैं इसमें एक मिनट के लिए लीड लगा देती हूँ, जिससे कि ये थोड़ा बहुत हमारे जो कॉर्न है वो थोड़े बहुत अगर पके नहीं होंगे तो वो बढ़िया से सॉफ्ट हो जाएँगे। और ये देखिए हमारा जो मसाला है अच्छे से भून गया है और मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है। तो इसे बनाना कितना इजी है, आपको लग रहा होगा अरे पता नहीं क्या क्या करना पड़ेगा। बिल्कुल भी कुछ भी नहीं करना, ये बहुत ही आसानी से सारे प्रोसेसिंग के साथ इसे 15 से 20 मिनट का टाइम लगेगा। और आपके यहाँ कोई भी गेस्ट, कोई भी मेहमान, कुछ भी आपकी फैमिली में किसी को भी अगर आप इसे बनाकर खिलाएँगे, I am sure ये रेसिपी सबको बेहद पसंद आने वाली होगी। आपने काजू करी खाई होगी, कढ़ाई पनीर खाई होगी, बिल्कुल सेम वैसा ही इसका टेस्ट आता है। ये बहुत टेस्टी लगती है खाने में। तो मैंने इसमें पानी डाल दिया है क्योंकि जो काजू है वो थोड़े से थिक हो जाते हैं सब्ज़ी को गाढ़ा होने के बाद। तो मैंने इसमें पानी डाल दिया है, बारीक कटा हुआ फ्रेश धनिया डाल दिया है और इसे हम तीन चार मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे।
तो ये देखिए, हमारी जो सब्ज़ी है कॉर्न की, वो रेडी हो चुकी है फ्रेंड। ये देखिए, लग रही है ना दिखने में एकदम टेस्टी और टेम्पटिंग। तो होटल और रेस्टोरेंट में बिल्कुल इसी तरह से इसे बनाकर रेडी करते हैं फ्रेंड। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ एक कमेंट तो बनता है और मैं कर लेती हूँ इसकी बढ़िया सी प्लेटिंग। तो फ्रेंड, ये रेसिपी बहुत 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 टेस्टी है। मैंने इसे कई बार ट्राई किया है। मैं आपसे हमेशा बोलती हूँ कि जब भी मैं आपके साथ कोई भी रेसिपी शेयर करती हूँ, पहले मैं उसे ट्राई करती हूँ, उसके बाद आपके साथ शेयर करती हूँ। तो आप इसे चावल, पूरी, पराठा किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगता है और रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे मेरे आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, देखते रहिए मुझे, यानी कि मेरे चैनल cooking with confidence में। मिलते हैं एक नए आइडिया के साथ में नई वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.